ग्राम मटली में हो रहे इंदल उत्सव के विरोध में सामाजिक संगठनों ने विरोध में तीसरे दिन भी धरना जारी रखा एवं राष्ट्रपति के नाम ज्ञापन पलसूद थाना प्रभारी रंजना गोखले के द्वारा दिया। सामाजिक संगठन आदिवासी एकता परिषद जयस, आदिवासी मुक्ति संगठन जय भीम सेवा समिति व बिरसा ब्रिगेड के कार्यकर्ताओं ने विरोध करते हुए कहा, मटली इंदल उत्सव में हो रही गतिविधियां और पूजन पद्धति हमारी आदिवासी संस्कृति से मेल नहीं खाती। हम प्रकृति पूजक है, पूजा प्रकृति अनुसार ही की जाती है। मोंद के टेढ़े से लेकर खूंटा के बिना इंदल देव की मन्नत पूरी नहीं होती है। मध्य प्रदेश शासन की आलोचना करते हुए कहा, इंदल देव के पूजन का कार्यक्रम एक साल में आयोजित करना सरासर गलत है। इससे समाज आहत हुआ है। आदिवासी संस्कृति के अनुसार मानता पूरी होने पर इंदल 5 वर्ष के अंतराल में होता है या व्यवस्था अनुसार 5 वर्ष के बाद ही किया जाता है। सरकार सोच समझकर आदिवासी संस्कृति से खिलवाड़ कर आदिवासियों को गैर आदिवासी के भाईचारे और समरसता को खत्म कर रही है। सरकार आदिवासी हितैषी होती तो क्षेत्र में आदिवासी संस्कृति का सम्मान करती, किंतु सरकार के कार्यक्रम का प्रत्येक वर्ष के विरोध के बावजूद भी हर वर्ष खिलवाड़ कर संस्कृति को खत्म करती दिखाई दे रही है। आदिवासी एकता परिषद के गजानंद ब्राह्मणे ने कहा कि वर्ष 2011 से मध्य प्रदेश सरकार वह किसी संगठन विशेष के लोगों द्वारा हमारे लोगों को माध्यम बनाकर आदिवासियों की परंपरा के साथ लगातार छेड़खानी की जा रही है एवं आदिवासियों की पहचान मिटाकर किसी अन्य धर्म विशेष के देवता से जोड़ने का प्रयास किया जा रहा है। इंदल आदिवासियों की एक सामाजिक व धार्मिक परंपरा है, इसका किसी राजनीतिक विचारधारा से कोई लेना देना नहीं है। इस कार्यक्रम का राजनीतिकरण करना, किसी अन्य धर्म से जोड़ना तथा उसका स्वरूप बदलना आदिवासियों की भावना व आस्था को ठेस पहुंचाना गैरकानूनी और असंवैधानिक है। ऐसे लोगों के खिलाफ संविधान के अनुच्छेद 15(1) व अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति अत्याचार संशोधन अधिनियम 2015 और 2018 के तहत कार्रवाई की दावे और संविधान का उल्लंघन होने से देशद्रोह का मुकदमा भी चलाया जाए। समाज के राजेश कनौजे ने कहा कि हमारे संस्कारों में किसी भी धर्म के विधानों अनुष्ठानों का उपयोग नहीं किया जाता है। हमारे रूढ़ी प्रथा ही हमारा संविधान है, जिसमें भारतीय संविधान के अनुच्छेद 244(1) व 244(2) के माध्यम से जोड़ा गया है। संविधान के अनुच्छेद 19(5) व 6 के तहत अनुसूचित जनजातियों के हितों के विरुद्ध बिना अनुमति के किसी भी बाहरी व्यक्ति या गैर आदिवासी को कुछ भी करने का अधिकार नहीं है। लेकिन बड़वानी जिले का कलेक्टर और आरएसएस के प्रचारक रेवाराम कुमरावतकर द्वारा आदिवासी इंदल को इंद्रदेव से जोड़कर मंदिर बनाया, उसमें मूर्ति लगाना और सरकारी रुपए से आदिवासी परंपरा संस्कृति के विरुद्ध पंडितों को लगाकर हिंदू विधि विधान से पूजा करवाकर असंवैधानिक काम कर रहे हैं।
इसलिए भारतीय संविधान के अनुच्छेद 248 के अनुसार कई वर्षों से चली आ रही रूढ़ी परंपरा को नष्ट करता है तो अनुच्छेद 248 के तहत अपराधी माना जाए। कार्यक्रम का संचालन आदिवासी एकता परिषद के प्रदेश कोषाध्यक्ष सरदार चौहान ने किया और ज्ञापन का वाचन आदिवासी एकता परिषद के प्रदेश अध्यक्ष गजानंद ब्राह्मण ने किया। INBCN news के लिए बड़वानी मध्य प्रदेश से अभिषेक जाधव की रिपोर्ट।